पाकिस्तान के खिलाफ अहम मुकाबले में निराशाजनक प्रदर्शन के बाद arshdeep Singh social media users के निशाने पर आ गए हैं। बीते दिन पाकिस्तान के खिलाफ हुए रोमांचक मैच में भारत की हार हुई है। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे कई सारे पोस्ट में arshdeep singh को खालिस्तानी बताया जा रहा है। वहीं केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री Rajeev Chandrasekhar ने विकिपीडिया को आड़े हाथों लेते हुए ट्वीट कर कहा कि इस तरह की गलत सूचना और उपयोगकर्ता को नुकसान पहुंचाने को उकसाने के लिए जानबूझकर किए गए ऐसे प्रयासों की अनुमति नहीं दी जा सकती। उन्होंने इसे भारत सरकार के नियमों का उल्लंघन बताया है। भारतीय टीम के 23 वर्षीय arshdeep singh मौजूदा समय में Asia Cup 2022 के लिए संयुक्त अरब अमीरात में हैं। पिछले काफी समय से भारतीय टीम के लिए बेहतरीन प्रदर्शन कर रहे युवा तेज गेंदबाज का सिक्का बीते दिन पाकिस्तान के खिलाफ कुछ खास नहीं चल पाया। यही नहीं, मैदान में वे क्षेत्र रक्षण के दौरान भी काफी ढीले नजर आए। आखिरी ओवर में जब मैच नाजुक परिस्थिति में था, उसी दौरान उन्होंने पाक फिनिशर आसिफ अली का आसान सा कैच टपका दिया। अर्शदीप ने जब अली का कैच छोड़ा, उसी दौरान वे खाता भी नहीं खोल पाए थे। पाक बल्लेबाज से मिले इस मौके के बाद महज आठ गेंदों में दो चौके और एक छक्के की मदद से 16 रनों की बेशकीमती पारी खेली और अपनी टीम की जीत में अहम भूमिका निभाई। पाकिस्तान के खिलाफ अहम मुकाबले में निराशाजनक प्रदर्शन के बाद arshdeep singh को सोशल मीडिया यूजर्स ने निशाने पर लिया है और उन्हें खालिस्तानी बताया जा रहा है। Social media activist Anshul Saxena ने एक के बाद एक ट्वीट करते हुए इसमें पाकिस्तान की आशंका जताई है। इसके अलावा भारतीय क्रिकेटर के साथ विकिपीडिया पेज भी छेड़छाड़ किया गया है। उन्हें यहां खालिस्तान पंजाब का हिस्सा बताया गया है। जैसा कि आप फोटोज में देख रहे हैं, उन्हें खालिस्तानी बताया जा रहा है। जहां जहां भारत लिखा हुआ था या भारतीय क्रिकेटर उन्हें कहा जाना है, वहां पर खालिस्तानी जो है किया गया है। इसके बाद सोशल मीडिया पर उन्हें निशाने पर ले लिया गया है। पाकिस्तान से जो हार हुई है उसका कारण भी उन्हें बताया जा रहा है। कहा भी जा रहा है कि पाकिस्तानियों की घटिया चाल, arshdeep singh से कैच छूटा तो कहने लगे खालिस्तानी। तमाम खबरों पर नजर बनी रहेगी, आप बने रहिए InKhabar के साथ।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।